नमस्कार and very very good evening to all my fellow CA students. आप लोग शायद मुझे आज इस अवतार में देख के थोड़े से हैरान हो, लेकिन मैं आपको बता दूं आज का ये जो हमारा छोटा सा सेशन है ना, इसे मैं एज अ टीचर नहीं बल्कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की तरह ले रही हूँ। बहुत सारे बच्चों के बहुत सारी परेशानी है और उस परेशानी में एक सबसे बड़ी परेशानी है डीमोटिवेशन या डिस्ट्रैक्शन। कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है और हम ये सोच के परेशान हो रहे हैं कि हम कर पाएंगे भी कि नहीं। तो आज के सेशन में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद दिला दूं कि ये जो आप कर रहे हो CA, वो सिर्फ एक कोर्स नहीं है, ये एक जर्नी है। CA एक ऐसी जर्नी जो बनती है डिटर्मिनेशन से, परसिवियरेंस से, पैशन से, सेल्फ कॉन्फिडेंस से और सेल्फ रिलायंस से। ये जर्नी हमें बहुत सारे उतार चढ़ाव दिखाती है, लेकिन अंत में सफल वही होता है जो उन सारे ऑब्स्टेकल्स को पार कर जाता है। हाँ, हम सबकी जिंदगी में जब ये जर्नी चल रही होती है तो बहुत सारी चीजें आती है and we all feel like कि यार अब नहीं हो रहा है, it is the time to give up and there is the beginning of a successful chartered accountant. आज मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुना रही हूँ। स्टोरी है एक बहुत ही लेजेंडरी माउंटेनियर की, जिनका नाम है सर एडमंड हिलेरी। ये पहले ऐसे माउंटेनियर थे जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़े थे। कहीं ना कहीं उनकी जर्नी और हमारी जर्नी ना बहुत मिलती जुलती है। हमारा बेस कैंप है CA foundation, लेकिन उस बेस कैंप तक भी हर कोई नहीं पहुंच सकता। और सोचो, जैसे जैसे हम ऊपर चढ़ते जाते हैं, हमारे रास्ते में CA Intermediate आता है, फिर हम और ऊपर चढ़ते हैं तो आर्टिकलशिप के थपेड़े पड़ते हैं, तेज हवाएं चलती है, आंधी आती है, तूफान आता है और हमें लगता है हम अब गिरे, अब गिरे, अब गिरे, और अंत में चोटी तक पहुंचने से पहले CA final का तूफान आता है। हो सकता है ऐसे में कई सारे ऐसे मौके आए जब हमें लगा हमारा हाथ छूट रहा है, लेकिन वही तो समय है कि हमें हमारी डिटर्मिनेशन को वहां पर दिखाना है। क्यों थकना है, क्यों हारना है, जब ये रास्ता हमें कह रहा है कि हम उस मंजिल तक पहुंच सकते हैं। हमेशा ध्यान रखना कि जो इंसान कोशिश करता है डेफिनेटली वो कभी नहीं हारता है, लेकिन जो इंसान डटा रहता है वही जीतता है। तो कोशिश करो, हिम्मत रखो और अंत में डटे रहो, खड़े रहो। आपको पता है जब मैं CA करती थी ना तो छोटी बड़ी बहुत सारी चीजें मुझे motivation देती थी। उसमें से एक पोएम है जो आपने कई बा-, कई बार सुनी होगी, मतलब it is one of the very very famous poem जो आपने कई बार सुनी होगी, मूवी में भी सुनी होगी, लेकिन खुद के ऊपर एक बार लेकर देखो।
जब आपको syllabus के थपेड़े पड़ रहे हैं, जब कभी बीमारी, कभी डिस्ट्रैक्शन, कभी घर वालों की कुछ बातें, कभी रिलेटिव्स के ताने आपको परेशान कर रहे हैं, तब इन लाइनों को याद करना और डेफिनेटली आप जीत कर निकलोगे। तू ना थकेगा कभी, तू ना रुकेगा कभी, तू ना मुड़ेगा कभी, कर शपथ, कर शपथ, कर शपथ। ये महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है। आ रहे हैं ना गूज़बम्प्स? खुद को देखो वहां पर और इमेजिन करो, कोई ताने मार रहा है, कोई आपको कुछ डायलॉग मार के जा रहा है, syllabus बहुत सारा पड़ा है और टिक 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 घड़ी घूम रही है। ये महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है, अश्व श्वेत रक्त से लथपथ लथपथ लथपथ। खून नहीं भी है, हमारा मेहनत है, हमारा पसीना है, वो रात रात भर जगना है, वो दिन दिन भर किताबों में आंखें गड़ाना है। हमारी जो मेहनत है वो सिर्फ हम समझ सकते हैं। तो जो अंधेरा आपकी जिंदगी में डीमोटिवेशन के नाम से आ रहा है, जो अंधेरा आपको आपके राह पे चलने से रोक रहा है, वो अंडर कॉन्फिडेंस जो आपको अपनी किताबों से और लेक्चर से दूर कर रहा है, उस सारे अंधेरों से बाहर निकलो और उस रोशनी की तरफ बढ़ो जो तुम्हें जीत दिला रही है। आज का दिन विजयदशमी का दिन है और आज के दिन को हर साल इतना पता है क्यों मनाया जाता है, क्योंकि सबको पता था विशालकाय सेना के साथ रावण जो तीनों लोक जीत चुका था, क्या उसके सामने श्री राम के पास कोई भी स्कोप था जीतने का, वो भी वानर सेना के साथ? वो भी तो डर सकते थे, वो भी तो पीछे हट सकते थे, लेकिन वो ना डरे ना पीछे हटे। आप भी बस यही करना, जब भी मन में डर आए अपने आसपास की नेगेटिविटीज को नहीं, उस पॉजिटिविटी को देखना जो आपके इर्द गिर्द है। बचपन से हमने जो कहानियां सुनी है, हमें पता है अगर हम सही राह पर चलेंगे अंत में हम हमारे लक्ष्य तक पहुंचेंगे। तो सारे डर को अपने मन से, उन सारी काली डीमोटिवेशंस को अपने अंदर से निकाल कर बाहर फेंको और ये देखो कि आपके आसपास के जो लोग हैं ना, उनकी जिंदगी में भी बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे आया, लेकिन अंत में क्या हुआ, अंत में सफलता मिली।
आप भी ना हारोगे ना डरोगे, हमारी तरह चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे। So guys, just keep up the work hard, keep up the motivation high. अगर आप नहीं कर सकते तो कोई नहीं कर सकते, इस मंत्र को याद रखना और फटाफट CA बन जाना। ओके, तो फिर बस किताबों के बीच में मिलेंगे कभी, लेकिन आज का ये सेशन उन सारे बच्चों तक शेयर करना जो आपकी तरह डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। सिर्फ CA नहीं, शायद हर एक स्टूडेंट जो चाहे कोई भी कोर्स कर रहा है, ये डेफिनेटली सेशन उसके लिए यूजफुल है। कमेंट करके ज़रूर बताना, did you felt better? And all the best.